ग्रेविटी का हम साइन क्या लेते हैं? जब ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे की तरफ आता है, फॉल करता है, तो उसका हम साइन लेते हैं पॉजिटिव। जी का साइन क्या लेंगे हम? पॉजिटिव लेंगे, यानी कि पॉजिटिव 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्यों? क्योंकि फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, मोशन भी डाउनवर्ड्स ही हो रहा है, तो फिर जी का साइन भी पॉजिटिव होगा। वहीं अगर मैंने एक ऑब्जेक्ट को थ्रो किया है ऊपर की तरफ, तो जब ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जाएगा तो जी की वैल्यू क्या आ जाएगी? Minus nine point eight metre per second square. ठीक है।
आप इसको हमेशा नेगेटिव लो, मेरी बात मानना।